पीपल पथवारी की कहानी। एक समय की बात है, एक गांव में एक गुजरी रहती थी। उसने अपनी बहू से कहा, कल से तू दूध दही बेच आया कर। तो वह दूध दही बेचने चल दी। कार्तिक माह में सभी औरतें पीपल सींचने आती थीं, तो वह भी वहां पर बैठ गई और उनसे पूछने लगी कि तुम ये क्या कर रही हो? तो उनमें से एक औरत बोली, हम तो पीपल की पथवारी सींच रहे हैं। तो बहू ने पूछा, इससे क्या होता है? तो औरतों ने जवाब दिया कि इसको करने से अन्न धन मिलता है, बरसों का बिछड़ा हुआ पति मिलता है। उस गुजरी ने कहा, अच्छा ऐसा है। उसने मन ही मन सोचा, तुम सब तो पानी से सींच रहे हो, मैं पीपल को रोज दूध दही से सींचूंगी। उसकी सास रोज कहती कि जा दूध दही बेच कर आ और लाकर मुझे पैसे दे देना। तो उसने कहा, जब कार्तिक का महीना पूरा हो जाएगा तब एक साथ लाकर दे दूंगी। कार्तिक का महीना पूरा हो गया। पूर्णमासी के दिन गुजरी पीपल पथवारी के पास धरना देकर बैठ गई। पीपल महाराज ने पूछा, तू यहाँ क्यों बैठी है री? तो उसने कहा, आज पूर्णमासी है, kartik maas का अंतिम दिन। मेरी सास दूध दही का हिसाब मांगेगी, लेकिन मैंने तो पूरे माह दूध दही तुम पर चढ़ा दिया है। अब मैं घर जाऊंगी तो माता जी को हिसाब कैसे दे पाऊंगी? पीपल ने कहा, अच्छा, मेरे पास पैसे तो नहीं हैं, ये पत्थर, डंडे और पान के पत्ते पड़े हुए हैं, ये सब ले जा और गुल्लक में रख देना। बहू ने ऐसा ही किया और जब सास ने पूछा, हिसाब कर लाई? तो गुजरी ने कहा, हाँ हिसाब कर लाई माँ जी, और मैंने पैसे गुल्लक में रख दिए हैं। तब सास ने गुल्लक खोलकर देखी तो सास देखती रह गई। उसमें हीरे मोती जगमगा रहे थे, पत्थर, डंडे और पत्तों का धन बन गया था। सासू माँ बोली, बहू चोरी की या डाका डाला, बता इतना पैसा कहाँ से लाई? तो बहू ने आकर देखा कि वहाँ तो बहुत सारा धन है। तब गुजरी ने कहा, सासू जी मैंने तो एक माह तक दूध और दही से पीपल की पथवारी को सींचा था। मैंने उनसे धन मांगा तो उन्होंने मुझे पत्थर, डंडे और पान के पत्ते ले जाने के लिए कहा, जो मैंने लाकर गुल्लक में रख दिए थे। वही सब ये हीरे मोती बन गए हैं। तब सासू माँ ने कहा कि अब की बार मैं भी पथवारी सींचूंगी। अगली बार जब कार्तिक माह आया तो सासू दूध दही बेच आती और हांडी धोकर पीपल पथवारी पर चढ़ा देती।
बहू से कहती कि तू मेरे से पैसे का हिसाब मांग। तब बहू ने कहा, ये क्या बात कर रही हो माँ जी, आप इतनी बड़ी हो, मैं आपसे हिसाब मांगती कोई अच्छी लगूंगी? तब सास बोली, नहीं, जैसा मैं कह रही हूँ वैसा ही कर, तू मुझसे हिसाब मांग। तो बहू ने सास से दूध दही का हिसाब मांगा। तो सासू जी पीपल पथवारी पर जाकर धरना देकर बैठ गईं। पीपल देवता फिर प्रकट हुए और उन्होंने सासू माँ से पूछा, अरे माई, यहाँ क्यों बैठी है? तो उसने कहा, मैंने अपना दूध दही तुम पर पूरे माह चढ़ा दिया, अब घर जाऊंगी तो मेरी बहू मुझसे हिसाब मांगेगी, तो मैं उसे क्या दूंगी? तो पीपल देवता ने कहा, जैसे तेरी बहू डंडे, पत्ते और पान ये सब ले गई थी, तुम भी वैसे ही ले जाओ और जाकर गुल्लक में रख देना। सासू ने भी ऐसा ही किया। उसने बहुत सारे डंडे, पत्ते और पान, भाटे आदि अपनी हांडी में रख लिए और घर जाकर उनको गुल्लक में रख दिया। जब बहू ने कहा, माताजी कर लाई हिसाब? तो उसने कहा, हाँ कर लाई, जो भी मिला सब गुल्लक में रख दिया है, तू खोल कर देख ले। बहू ने गुल्लक को खोलकर देखा तो उसमें कीड़े मकोड़े चल रहे थे। गुजरी चिल्लाई और सासू से कहा, ये सब क्या है? तो सास देखकर बोली कि पीपल पथवारी ने मेरे साथ दुहात किया है, तुझे तो अन्न और धन दिया और मुझे कीड़े मकोड़े दिए। तब वे सब बोले, बहू तो सत से सींचती थी और सासू जी धन की भूख से सींचती थी, इसलिए हे पथवारी माता, जैसे तूने बहू को दिया ऐसे सबको देना, और जैसा सासू जी को दिया वैसा किसी को मत देना, सबका भला करना।
इसी प्रकार की अन्य व्रत एवं पौराणिक कथा कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि आप भी दूसरों तक इन्हें पहुंचाकर धर्म लाभ प्राप्त कर सकें।